हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में इलीजियम देविधार मार्क पर लकड बाजार से चार किलो मीटर दूर दुदली बस ठहराव आता है यहां से मात्र पांसो मीटर दूर जंगल के बीच से पैदल रास्ते को तै करने पर उची पहाड़ी परस्थित माता काली का मंदिर है यह स्थान प्राचीन काल में जनसाधारन में पधाई माता के नाम से विख्यात है उपर मंदिर तक पहुँच कर इस जगा की सुन्दर्ता और शान तवातावरन का अनूभव होता है इस थान पर भिन-भिन मंदिर हैं जिसमें श्री काली माता, श्री दुर्गा माता, शिफ परिवार, विश्नु परिवार, महावीर एवं भैरों की विशाल मूर्टियों के दर्शन करने को मिलते हैं इस थान पर भक्त जन अपनी मनोकामना पूर्ण करने है तू लगातार आते रहते हैं मंदिर के परांगन में प्रवेश करते ही हमें प्राचीन सिद्धिदा काली माता मंदिर के दर्शन होते हैं मंदिर के अंदर काली माता की मूर्टी स्थापित है इस मंदिर का नवनिर्मान सन 1989 में हुआ और मंदिर को एक नया रूप दिया गया पधाई माता मंदिर के समीब भैरो देव का मंदिर स्थित है कुछ आगे जाने पर महावीर और भैरो दोनों की मूर्टियों के दर्शन होते हैं आगे ही सिद्धेश्वर महादेव का मंदिर पढ़ता है जहां अंदर शिवलिंग के साथ शिव परिवार के दर्शन होते हैं कुछ ऊपर पौडी चड़ने के पश्चात सिद्धिदा माता का मंदिर आता है जिसमें मादूर्गा की मूर्ति स्थापित है पहाडी की आखरी चोटी में सबसे उपर विश्चु परिवार का मंदिर है परांगन में चारों तरफ से अतीम अनुरम द्रिश्य दिखाई पड़ता है यहां से शिमला की वादियों और परवतों को देखकर मन प्रसन हो जाता है और हमें असीम शान्ति का अनुभव होता है इस थान पर परमपरागत रीटी रिवास के अनुसार शरत नवरात्र मनाया जाता है और यहां मेला भी लगाया जाता है इसके अतीरिक्त महाशिवरात्री, राम नवमी, कृष्ण जनमाष्टमी जैसे अनेको महतसफ मनाये जाते हैं इस रमनीक स्थल पर पूरे वर्ष प्रेटकों का आना जाना लगा ही रहता है प्रेटकों का आना जाना जाता है झाल